आसमान में उड़ने का एक अनोखा और नया अनुभव इससे अच्छा मेरे लिए और कुछ हो ही नहीं सकता है जो मैंने महसूस किया उसे मैं आप लोगों तक शेयर करने की कोशिस करूँ आपके लिए पुराना हो सकता है पर मेरे लिए बिलकुल ही ये अनुभव नया और अन है और हवाई जहाज की यात्रा करते हुए ऐसा लग रहा था उन बादलों को अपने अगोस में समेटे हुए है तो कुछ ऐसा अनुभव था जी मेरा ठीक है ना और आप लोगों में से कितने लोग हैं जो कि इससे मतलब अच्छी तरह से जानते हैं पर मैं बताते हुए ठक हाँ सही है आप लोगों में से कितने लोग सोच रहे होंगे कि कैसा अनुभव है है ना लेकिन ये बात सच है क्योंकि हर किसी का अनुभव अलग-अलग होता है क्योंकि मैं ज्यादा हवाई सफर की नहीं थी ये मेरे दूसरी बार की सफर थी पहली बार की जो सफर थी वो मे मोरी जो है उसे मैं समेट के रख लूँ ताकि ये हमेशा के लिए फिर दुबारा मैं सफर कर सकूँ ना कर सकूँ तो कम से कम ये यादे मेरे साथ रहेंगे जिसे कि मैं देख सकती हूं महसूस कर सकती हूं उस चीज को है ना तो उतने खुबसूरत नजारे थे जो बादलों मे से होके गुचर रहे थे ऐसा लग रहा था कि पादलों अगर सीशार लगा हुआ ने रहा था तो जरूर हाथ निकालके पकड़ने के कोशिस करते हैं खुबसूरत बादल के नीले और सफेद रंग जो है एकदम अलग ही लग रहे थे और हवाई जहाज के जो पंखे निकले पंखे नहीं वो जो निकला हुआ दिखाई पड़ रहा है वो उपर नीचे होता हुआ बड़ा ही खुबसूरत लग रहा था तो कुछ ऐसा रहा जी मेरा यह अनुभाव है ना क्या करें क्योंकि किस्मत ही कुछ ऐसी है पर अपने किस्मत को कोशना नहीं चाहिए क्योंकि कि जब किस्मत खुलता है तभी कुछ हो पाता है तो कुछ ऐसा ही आप लोग समझें मेरी किस्मत खुल गई थी कि इस सुंदर नजारे को मैंने देख पाया और इस सफर में को मैं आप लोगों तक सेर कर पा रही हूँ ठीक है और यह जो है वो काफी दिन हो चुके हैं जब म समय का में मोदिज रखे हुए थे मैं इसे डिलिठी नहीं कर पा रही थी तब मुझे लगा नहीं इसे मुझे बना के रख लेना चाहिए क्यूंकि हर यादगारियां अपने पास होना चाहिए जो कि कभी भी हम उसे देख सकते हैं ठीक है ना तो चलिए आप लोग बने रहे और इस खुपसूरती का मेरे साथ साथ आप लोग भी आनंद लेजी क्यूंकि जो लोग हमेशा सफर करते हूं उन्हें तो मेरी इन बातों पर बेकोफी पना लग रहा होगा लेकिन मेरे जैसे कई लोग होंगे जिन्हें इसका अनुभाव ही नहीं मिला होगा तो कम से कम मेर विडियो से ही सही देख तो पाएंगे उस अनुभाव को महसूस कर पाएंगे ठीक है ना चलिए आप लोग बने रहिए ठीक है ना